कहा तो जाता है कि पीएम मोदी किसी से नहीं डरते। छप्पन इंच का सीना है, धाकड़ फैसले लेते हैं। लेकिन बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने वो कर दिखाया है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कभी नहीं कर पाए। या फिर यूँ कहें, ये फैसला लेना मोदी सरकार के बस की ही नहीं है। तो क्या खबर निकलकर सामने आई है बांग्लादेश से, जिसने भारत में बवाल मचा दिया है, हम आपको बताते हैं। खबर देखिएगा वन इंडिया हिंदी की। इसमें लिखा हुआ है कि बांग्लादेश में बैलेट पेपर से होंगे लोकसभा चुनाव। EVM हटाने की विपक्ष की मांग को सरकार ने स्वीकारा। तो विपक्ष ने आरोप लगाया कि बांग्लादेश में जो चुनाव होता है उसमें EVM टैंपर की जाती है, EVM की हैकिंग होती है, निष्पक्ष चुनाव नहीं होते हैं, पारदर्शिता नहीं है। इस पर बांग्लादेश सरकार ने फैसला लिया है कि इस बार EVM से नहीं बल्कि बैलेट पेपर से चुनाव होंगे। तो यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि जब इस्लामिक राष्ट्र में बैलेट पेपर से चुनाव हो सकते हैं तो लोकतंत्र राष्ट्र भारत में आखिर बैलेट पेपर से चुनाव क्यों नहीं हो सकते हैं। फिलहाल क्या फैसला निकलकर सामने आया है, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि प्रेजेंट सिनारियो में भारत में जैसी स्थिति चल रही है, ऐसे में बांग्लादेश का ये फैसला काफी ज्यादा अहम हो जाता है। खबर में लिखा है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि भारत के पड़ोसी बांग्लादेश में भी विवाद हो रहा है और अब बांग्लादेश की शेख हसीना सरकार ने इस साल के आम चुनाव में EVM का इस्तेमाल नहीं करने पर सहमति जता दी है। तो प्रधानमंत्री ने खुद कह दिया है कि अगर विपक्ष को मंजूर नहीं है तो हम EVM से नहीं बैलेट पेपर से चुनाव करवा लेंगे। आगे सुनिए, इसमें लिखा है कि रिपोर्ट के मुताबिक शेख हसीना की सरकार ने विपक्षी EVM हटाने और बैलेट पेपर के जरिए देश में लोकसभा चुनाव करवाने के लिए मांग पर सहमति जताई है। तो भारत में भी लगातार विपक्षी नेता यही मांग कर रहे हैं, पूरा का पूरा विपक्ष यही मांग कर रहा है कि अगर EVM के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव हो गए तो मोदी सरकार दिखाई नहीं देगी। लेकिन इन सब के बावजूद छप्पन इंच का सीना रखने वाले मोदी सरकार ने कभी भी EVM पर बैन नहीं लगाया और तो और इसका पुरजोर विरोध किया। वहीं आप देख सकते हैं कि बांग्लादेश में जब यही सवाल किया विपक्ष ने तो शेख हसीना ने EVM पर बैन लगा दिया और तो और बैलेट पेपर से चुनाव करवाने की तैयारियाँ भी की जाने लगी। तो क्यों लगाया गया है EVM पर बैन, ये भी आपको बताती हूँ। खबर देखिएगा।
कि विपक्षी पार्टियों ने किया था विरोध। बांग्लादेश की मुख्य विपक्षी पार्टी बीएनपी सहित प्रमुख विपक्षी राजनीतिक दलों ने चुनाव में मशीनों के इस्तेमाल का कड़ा विरोध किया। इसलिए बांग्लादेश के सभी 300 यानी कि जितने भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र हैं उसमें बैलेट पेपर और पारदर्शी मत पेटियों का उपयोग होगा। इसकी घोषणा बांग्लादेश चुनाव आयोग ने कर दी है। वहीं बांग्लादेश के राजनीतिक पर्यवेक्षकों और विश्लेषकों ने ढाका में कहा है कि पुराने पेपर बैलेट को वापस लाने से शेख हसीना की सरकार की लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत करेंगे, छवि को और भी ज्यादा निश्चित रूप से बढ़ावा मिलेगा। तो छवि को बढ़ावा मिलेगा, लोकतंत्र मूल्यों को मजबूती मिलेगी। ऐसे में बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बता दें कि ये जो निर्णय लिया गया है ये सिर्फ प्रधानमंत्री के आदेश पर नहीं लिया गया है, बल्कि चुनाव आयोग ने इस पर मोहर लगाई है। प्रधानमंत्री ने तो इस फैसले को चुनाव आयोग पर छोड़ दिया था और चुनाव आयोग ने EVM पर बैन लगाते हुए बैलेट पेपर से चुनाव करवाने का निर्णय लिया है। देखिएगा, सरकार ने चुनाव आयोग पर छोड़ा था फैसला। पिछले महीने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने कहा था कि सरकार ने चुनाव में डिजिटल मशीन का इस्तेमाल करना इसलिए चुना था क्योंकि सरकार को लगा था कि देश की जनता आधुनिक तरीके से चुनाव में भाग लेना चाहेगी, लेकिन मशीनों की तटस्थता पर आपत्ति जताई गई है। लिहाजा हम ये चुनाव आयोग पर छोड़ रहे हैं कि वो क्या फैसला लेंगे। हम चुनाव आयोग के फैसले को स्वीकार करेंगे और अब चुनाव आयोग ने बैलेट पेपर से चुनाव कराने का फैसला लिया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तटस्थता की बात हो रही है, पारदर्शिता की बात हो रही है और ये कोई और नहीं, प्रधानमंत्री शेख हसीना खुद करती हैं। चुनाव आयोग पर फैसला छोड़ती हैं और चुनाव आयोग भी इस पर मोहर लगा देता है। जब से ये खबर बांग्लादेश से निकलकर सामने आई है, सोशल मीडिया पर वायरल हुई है, तब से भक्तों की टोली भी एक्टिव है। भक्तों का कहना है कि बांग्लादेश ने तो EVM पर इसलिए रोक लगा दी है क्योंकि उनके पास तो पैसे ही नहीं थे कि जो EVM मशीन है उनको रिन्यू किया जा सके या फिर कि नई लाई जा सके, इसलिए बैलेट पेपर से चुनाव कराया जा रहा है। लेकिन शायद भक्तों को ये नहीं पता है कि सुपर पावर अमेरिका भी EVM का इस्तेमाल नहीं करता है, वहां पर भी बैलेट पेपर से चुनाव होता है। तो अब सवाल यहाँ पर ये उठता है कि क्या अमेरिका के पास भी पैसे नहीं हैं? फिलहाल फिर से लौटते हैं और आपको बताते हैं भारत का हाल। खबर देखिएगा टीवी नाइन भारतवर्ष की, इसमें लिखा हुआ है कि EVM पर फिर एकजुट पर एकजुट हुआ विपक्ष, चुनाव आयोग से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक उठाएंगे मुद्दा। तो 2024 लोकसभा चुनाव नजदीक है, इसके पहले विपक्ष एक बार फिर से EVM को लेकर एकजुट हो चुका है।
EVM को लेकर विपक्ष का कहना है कि ये मुद्दा चुनाव आयोग में भी उठाया जाएगा और उसी के साथ इसको लेकर हम सुप्रीम कोर्ट में भी जाएँगे, क्योंकि लगातार जिस तरीके से EVM पर सवाल खड़े हो रहे हैं आप अच्छे से जानते हैं, लेकिन इन सब के बावजूद ना ही चुनाव आयोग कोई जवाब ढंग से देता है और ना ही सरकार की तरफ से कोई जवाब निकलकर सामने आता है। ऐसे में विपक्ष ने एकजुटता दिखाई है और सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला लिया है। फिलहाल आपको बता दें कि जो बांग्लादेश से फैसला निकलकर सामने आया है, इसका स्वागत भारत में कई लोगों ने किया है। पूर्व आईएएस है सूर्य प्रताप सिंह, वो इस खबर को शेयर करते हैं और लिखते हैं कि बांग्लादेश में विपक्ष की आपत्ति पर EVM हटाई गई, बैलेट पेपर से चुनाव होगा। विश्व के अधिकांश लोकतंत्रों में बैलेट पेपर से ही चुनाव होता है और जब हमारा देश तो लोकतंत्र की मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, तो ऐसे में बैलेट पेपर से चुनाव कराने में क्या ही दिक्कत है। आगे देखिएगा, वो लिखते हैं कि बांग्लादेश भारत को न केवल आर्थिक फ्रंट पर चुनौती दे रहा है, बल्कि चुनाव सुधार में भी छलांग लगाई है। भारत में EVM क्यों? तो ये सवाल किया जा रहा है कि जब बांग्लादेश रोक लगा सकता है तो भारत में EVM पर रोक क्यों नहीं लगाई जा सकती। अगर बात करें चुनावों की तो उत्तर प्रदेश का उदाहरण जीता जागता उदाहरण है। जैसे ही चुनाव शुरू हुए लगातार EVM को लेकर सवाल खड़े किए गए। अखिलेश यादव ने लगातार सवाल खड़े किए, EVM को कूड़ा में पाया गया, EVM में कोई भी बटन दबाओ बीजेपी को वोट जा रहा है, कई जगहों पर तो समाजवादी पार्टी का बटन ही नहीं है। इस तरह के सवालों से चुनाव आयोग, EVM और मोदी सरकार लगातार घिरी रही, लेकिन किसी तरह का कोई पुख्ता जवाब निकलकर सामने नहीं आया। हालत तो ये रही कि कुर्सियां तक खाली कर पड़ी रही, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली तक में लोग उनको सुनने के लिए नहीं आए। लेकिन फिर भी उत्तर प्रदेश 2022 में योगी की सरकार रिपीट हो गई। और इसके बाद जब बैलेट पेपर के जो नतीजे थे उनका खुलासा हुआ तो अखिलेश यादव का जो शक था वो और भी ज्यादा गहरा हो गया, क्योंकि कुछ जगहों पर जो बैलेट पेपर से चुनाव कराए गए थे उसमें समाजवादी पार्टी आगे निकल गई। खबर देखिए, अगर आपको नहीं याद है, एबीपी की खबर देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि अखिलेश यादव ने कहा कि पोस्टल बैलेट में इक्यावन दशमलव पांच फीसदी वोट सपा को मिले, इतनी सीटों पर जीत का किया दावा। तो अखिलेश यादव ने कहा कि अगर बैलेट पेपर से चुनाव हो गए तो भारतीय जनता पार्टी दिखाई नहीं देगी और हमको 305 से ज्यादा सीटें मिलेंगी, हमको बहुमत मिलेगा। फिलहाल उत्तर प्रदेश में क्या कुछ हुआ आपने देखा, लगातार सवाल खड़े होते हैं लेकिन EVM बैन नहीं होती। फिलहाल सवाल इस बात का भी है कि पूरे देश में नहीं तो एक राज्य में अगर हिम्मत है तो EVM बैन करके बैलेट पेपर से चुनाव करके दिखाएं।
फ़िलहाल इस सवाल के जवाब में आपको क्या लगता है कि EVM भारत में बैन होगी या फिर कि नहीं होगी, और जो बांग्लादेश ने निर्णय लिया है उस पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।